Hey guys, welcome back to my channel Sadhanakirecipe. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ गुजराती डिश daal dhokli की रेसिपी। तो ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं क्योंकि इसे दाल और गेहूं के आटे से बनाया जाता है, तो बच्चों के लिए तो बहुत ही ज़्यादा बेस्ट रेसिपी है। तो इस रेसिपी को कैसे बनाया जाता है आइए हम देख लेते हैं। तो चलिए यहाँ पे मैंने लिया है एक प्रेशर कुकर, इसमें मैं डालूंगी डेढ़ कप के करीबन अरहर की दाल। तो मैंने यहाँ पे दाल देसी वाले लिए हैं, देसी वाले दाल का टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है। तो हमें क्या करना है, दाल को दो तीन बार पानी से अच्छे से धो लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने दाल को दो तीन बार पानी से अच्छे से धो लिया है। उसके बाद हमें यहाँ पे दो ग्लास के करीबन पानी ऐड करना है। तो हमने पानी डाल दिया है। उसके बाद हम यहाँ पे थोड़ा सा आधा चम्मच के करीबन नमक ऐड करेंगे। तो नमक हमें बहुत ध्यान से डालना होगा क्योंकि आगे भी हमें नमक डालने हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑन करके कुकर को गैस पे चढ़ा दिया है। अब इसे हम चार से पाँच सीटी आने तक पका लेंगे। तो जब तक दाल पक रही है तब तक हम आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक मिक्सिंग बाउल लिया है, उसमें मैं डालूंगी आधा कटोरी गेहूं का आटा। जितना गेहूं का आटा हमने लिया है उसके हिसाब से हम यहाँ पे डालेंगे नमक। फिर मैं यहाँ पे डालूंगी आधा चम्मच जीरा पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा यहाँ पे मैं डालूंगी मिर्च का पाउडर। अब हम सारी चीज़ों को मिक्स करके इसका डो बना के तैयार कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाला है और बस इसका हमें डो बना के तैयार कर लेना है। तो हमें जितना पानी की ज़रूरत है बस उतना ही पानी हमें डाल के इसका एक सख्त डो बना के तैयार कर लेना है। तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे हमारा डो तो रेडी हो चुका है। अब इसे हम 10 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देंगे। तब तक हम अपने दाल को देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारी दाल भी पूरी तरह से बन के तैयार हो चुकी है। देखिए ये बहुत अच्छे से गल चुकी है। तो चलते हैं गैस की ओर और दाल ढोकली बनाना स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे हमारी कढ़ाई में भी तेल गरम हो चुका है। तो तेल गरम होते ही हमने यहाँ पे डाल दिया आधा चम्मच जीरा। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे चार लाल खड़ी मिर्च, जिसे मैंने बीच से तोड़ के डाला है। दोनों के तड़कते ही यहाँ पे हम डालेंगे एक बड़ा प्याज, जिसे मैंने बारीक चॉप करके डाला हुआ है। तो चलिए प्याज डालने के बाद हमने यहाँ पे चम्मच चला दिया है। अब यहाँ पे हम ढक्कन बंद करके इसे तीन मिनट के लिए लो फ्लेम पे पका लेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे तीन मिनट हो चुके हैं और हम अपने प्याज को चेक कर लेते हैं। तो प्याज यहाँ पे काफ़ी सॉफ्ट हो चुकी है और इसका कलर भी हल्का सा गोल्डन हो चुका है। तो इस स्टेज पे हम डालेंगे हींग। तो हींग आप स्टार्टिंग में भी डाल सकते थे, लेकिन मैंने यहाँ पे हींग इसलिए डाला है क्योंकि यहाँ पे हम हींग डालेंगे तो हींग की खुशबू आखिरी तक बरकरार रहेगी। तो हींग डालने के बाद हमने इसे मिक्स कर लिया है। उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे टमाटर। तो मैंने तीन बड़े टमाटर को छोटे टुकड़ों में काट के डाल दिया है। फिर मैं यहाँ पे डालूंगी आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच नमक।
एक चम्मच से थोड़ा सा कम मैंने यहाँ पे धनिया पाउडर डाला है। अब सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पे मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैंने मिर्च के पाउडर को स्किप कर दिया है क्योंकि मैंने लाल खड़ी मिर्च डाल रखी है। उसके बाद हम ढक्कन बंद करेंगे और पाँच मिनट के लो फ्लेम पे पका लेंगे। तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे टमाटर काफ़ी अच्छे से गल चुके हैं। तो हमने यहाँ पे चम्मच चला दिया है। उसके बाद हम यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। और अदरक लहसुन का पेस्ट डालने से सब्जी में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। तो अदरक लहसुन का पेस्ट डालने के बाद हमने चम्मच चला के सारी चीज़ों को मिक्स कर लिया है। अब इस स्टेज पे हम डालेंगे दाल। तो मैंने यहाँ पे दाल डाल दी है, थोड़ा सा दाल मैंने बचा के रख लिया है। तो चलिए यहाँ पे दाल डालने के बाद हमें एक गिलास यहाँ पे पानी डालना है। आप चाहें तो यहाँ पे पानी की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा सकते हैं। अगर आपको पतली वाली दाल पसंद है तो आप यहाँ पे पानी की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे एक चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच मैं यहाँ पे डालूँगी कश्मीरी लाल मिर्च। कश्मीरी लाल मिर्च डालने से इसका सब्जी का कलर बहुत ही बढ़िया आएगा। तो हम यहाँ पे चम्मच चला लिए हैं और सारी चीज़ों को मिक्स करके अब इसे ढक के हम एक उबाल आते तक पका लेंगे। तो दाल में जब तक उबाल आ रही है तब तक हम इधर आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा आटा भी काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। तो चलिए इसकी हम लोइयाँ बना लेते हैं। तो यहाँ पे हमने दो लोई के हिसाब से ही आटा गूंथा था, तो यहाँ पे दो लोई ही बनके तैयार हुई है। तो हमने यहाँ पे पहली वाली लोई के ऊपर थोड़ा सा आटा लगा दिया है, तो दोनों साइड हमने आटा लगा दिया है। उसके बाद हमें क्या करना है, बस इसे गोल रोटी के शेप में बेल लेना है। नॉर्मल रोटी के जैसे इसे हमें बेल के तैयार करना है। इसे हमें ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलना है और ना ही ज़्यादा एकदम पतला बेलना है, हमें इसे मीडियम में बेल के तैयार कर लेना है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे ये थोड़ी सी मोटी लग रही है, तो चलिए इसे हम एक बार और बेल लेते हैं और इसे थोड़ा सा पतला कर लेते हैं। तो देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पे इसकी मोटाई अब एकदम परफेक्ट हो चुकी है, जैसे हमें चाहिए था वैसी हो चुकी है। तो चलिए इसकी हम कटिंग कर लेंगे। तो सबसे पहले तो हम इसे थोड़े चौड़े स्ट्राइप्स में कट कर लेंगे। तो आप इसे अपने इच्छा अनुसार किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने इसे थोड़े चौड़े स्ट्राइप्स में कट कर लिए हैं। अब मैं इसे आपको ट्रायंगल शेप में इसे कट करना बताऊंगी। तो बस ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस इसे इस तरीके से ट्रायंगल शेप में कट कर लेना है। तो देखिए यहाँ पे ये कट हो चुके हैं। तो इसी तरीके से हम सारे को कट कर लेंगे। तो लो जी फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने इसे ट्रायंगल शेप में कट कर लिया है। तो मैं आपको बो के शेप में भी इसे कट करना बता देती हूँ। तो चलिए यहाँ पे हमने दूसरे वाले स्ट्राइप्स को यहाँ पे रख लिया है। उसके बाद हमें क्या करना है, इसे स्क्वायर्स में कट कर लेना है।
तो इस तरीके से हमें इसे स्क्वायर्स में पहले कट कर लेना है। उसके बाद क्या करना है, बस बीचों बीच इस तरीके से हमें दबा लेना है। तो देखिए यहाँ पे ये बो का शेप बन चुका है। तो मैंने यहाँ पे इसे छोटे छोटे शेप में बनाया है और आप चाहें तो इसे बड़े शेप में, छोटे शेप में, किसी भी शेप में बना सकते हैं। तो चलिए इसी तरीके से हम सारे को बना लेते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने छोटे बड़े सभी शेप में इसे बना के तैयार कर लिया है। तो चलते हैं गैस की ओर और हम अपने दाल को देख लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे दाल में काफ़ी अच्छे से उबाल आ चुका है। तो धीरे धीरे करके हम ये सारे डिज़ाइंस को जो हमने गेहूं के आटे से बनाया है ना, वो सारे हम यहाँ पे धीरे धीरे करके डालेंगे, इकट्ठे हमें नहीं डालना है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हमने सारे को डाल लिया है। उसके बाद हमें यहाँ पे हल्के हाथों से चम्मच चलाना है और इसे हमें ढक के पाँच से छः मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे इसे पका लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे छः मिनट हो चुके हैं और आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारी दाल ढोकली पूरी तरह से बन के तैयार हो चुकी है। तो जो गेहूं के आटे से हमने डिज़ाइन बना के इसमें डाला था ना, वो देखिए कितनी बढ़िया लग रही है, बहुत ही अच्छे से बन के तैयार हुई है। देखिए फ्रेंड्स, कहीं से भी बिल्कुल भी नहीं टूटी है। तो चलिए इस स्टेज पे हम डालेंगे खूब सारा बारीक कटा हुआ हरा धनिया और हरा धनिया डालने के बाद हम फिर से चम्मच चलाएंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। तो चलिए यहाँ पे हमारी दाल ढोकली तो पूरी तरह से बनके तैयार हो चुकी है। अब इस स्टेज पे हम करेंगे गैस का फ्लेम ऑफ और इसे हम सर्व कर लेंगे। तो मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है फ्रेंड्स, अच्छी लगती होगी तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिएगा। बेल आइकॉन प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए यहाँ पे हमने दाल ढोकली को सर्व कर लिया है। अब इसे हम थोड़ा सा धनिया पत्ता से गार्निश कर लेते हैं। तो यहाँ पे तो ये पूरी तरह से खाने के लिए रेडी हो चुकी है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.